पूरा complete history इसमें revise करेंगे, चलिए शुरू करते हैं, फर्स्ट कोशन है, भारती सुधार समिती की स्थापना किस ने की थी, तो भारती सुधार समिती की स्थापना दादा भाई नरोजी ने की थी, कब की थी, 1887 में, 1887, अगर यहीं पर पूछा जा कि दादा भाई नरोजी कॉंग्रेस के अध्यच बने थे, 1886 वाला जो सम्मिला था, उसमें अध्यच बने थे, कॉंग्रेस बनी थी, 85 में, दूसरे साल बने थे, यह अध्यच, कॉंग्रेस के लोग पदों की भूकिया, यह कथन किसका है, यह बंकीम चंद्र चटरजी का कथन है, धन निकासी धान स संबनिक प्रमुग वेक्थी कहन है, जो मौडरन हिस्टी में जाने जाते हैं, एक है दादा भाइय नोरुजी तूसरे है रमेश चंत्र दत, तीसरे है दिन सा वाचा, रमेश द्बन दिन कासी संबनित थे, जो ऑद्रेन थे यह भिंच उसला रहा था, वारत से उसे सम्मिन में लड़ा था तो यह लड़ा था लिबरल पार्टी की तरब से 1892 में लॉड करजन ने बंगाल विभाजन के निर्णय की घोष्टना कब की थी यह घोष्टना कब हुई थी 20 जुलाई 1905 को और यह लागू कब हो गया था यह विभाजन तो 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ सुदेसी आंदोलन की घोषना कब की गई साथ therapist को सुदेसी आंदोलन की घोष्ट시 kann की थी 2005 में इसे के विरोध में जो बंग stip वाला यह आया था यह नेर्णय इसे के के विरोध में सुदेसी आंदोलन सुरूगा था नेक्स्ट है सोदेशी अंदोलन का विचार सबसे पहले कहा प्रस्तूत किया था तो सबसे पहली बार एक पत्रिका में प्रस्तूत हुआ था एक पत्र में संजी उनीक पत्र यह पत्र किसका था क्रेश्ण कुमार मित्र का बांनेक्स्ट है टि कॉंग्रेस के कि सदाश्च में की गई थी उससी राज की अध्यच कौन थे और इस काउंग्रेस दो दलों में विभाजित हो गई थी इस अधिवेशन के अध्यच कौन थे तो फिर नरावीशन वह था उसमें नरंदल और गरम दल में विभाजित हो गई ती कॉंग्रेस जैसा कि आपको पता होगा और इसमें जो अध्यच थे उते राज भिहारी घोस न नाम क्या थे जिन्होंने प्लेग के समय जादियों के कारण प्लेग अधिकारी रेंड और एस्ट की हत्या कर दी तो यह दो भाई कौन से थे दामोदर और बालक्रिस्ट यह चापेकर थे चापेकर बंदू दोनों कहा जाता है इनके नाम भी पूछे जा सकते हैं जापेकर बं बंदू में भारत आई थी 1893 में आए थी 1830 में में कॉंग्रेज की पहली महिला अध्यक्ष कॉंती अनीबेंस बेसंट उन्हीं सत्रा में अध्यच बनी थी पहली महिला अध्यक्ष का अध्यक्र तो सरोज्णि नाव्ड़ू थी जो कि 1925 में बनी थे नेक्स्ट अनुसीलियन समीती से समद के सते हैं अभर नाम बारत संस्ता सब्सक्राइब AIP 10 कौन इस विधा गए थी ऑर यह कब बंडार के शिर्णी 14 सब्सक्राइब देख्वर एयो अभी नोब्हारत संस्ता 9c9cs था बी अन बापट और यहां पर अनुसीलयन समीती की तरफ से गयते हेम चंद्र दास कानून गो नेक्स्ट है बाल गंगत धर तिलक को भार्टिय सांति का जनक किसने का है वेलेंटाइन शिरॉल ने तिलक के प्रियासों से गड़पती और सिवाजी उच्छो मनाने की सुरुवात कब हुई तो गनपती उच्छों नेक्स्ट है खुदी राम बोस को फासी कब दी गई थी तुई सबसे कम एज में फासी देने वाले वेक्तिएं फासी ने मिली थी सबसे कम एज में 11 अगस 1908 मेनी फासी दी गई थी कहां पर किस काराण से तो मुझपर फून में एक जज किंग्स फोर्ट की हत्या के प्रयास मेनी फासी दी गई थी लेकिन यह मरे नहीं थी बम किसी और के उपर गया एक थे कैनेडी एक अधिकारी थी अंग्रेज अधिकारी उनकी पत्नी और बेटी इसमें मर गए थे और वो इंडियंस को सपोर्ट कर आते थे लंदन में आकशने की टीग क्राफण वर्मां ने पांच में उस्लिम मिंफ रूर्म का गठन कभ हुँआ था तो 30 दिसम्बर नीसुचACE मुस्लिम लीग का प्रथम अदिवेशन कब हुआ तो मुस्लिम लीग का पहला अदिवेशन हुआ था 1908 में अमरित सर में हुआ इसके अध्यच कौन थे आगा खां विलियम करजन वाईली की हत्या किस ने की थी मदनलाल ठींगरा ने 1909 में की थी विलियम करजन वाईली की हत्या मदनलाल ठींगरा 23 दिसंबर 1912 को वाईसराय लौड पर बम फेकने के लिए किसको फासी दी गई थी तो इसमें कई वेक्ति हैं एक हैं मास्टर अमीचंद को फासी हुई थी अवद बिहारी लाल को फासी हुई थी बाल मुकुंद को फासी तो एक नॉमबर 1913 में स्थापना हुई थी कहां पे सैन फ्रांसिस्को में कौन थे इसके में जो हेट थे लाला हर्दयाल नेक्स्ट है कोमा गाटा मारू जापानी जाहाज को किसने किराय पर लिया था उसके बाद ये लेके सभी को कनाड़ा गय थे तो बाबा गुर्दत सि ने इसको किराय पर लिया उसके हाथ कुछ एस याई विक्तियों को जिसमें भारती भी सामिल से उनको लेके कनाड़ा गय थे जहां से उनको वापस कर दिया गय था तो घटना कब किये 1914 महात्मा गांधी जी को कैसरे हिंद की उपादी कब मिली 1915 में जब ये प्रथम विश स्थापना कब और कहां की तो यह पूना में की थी दो होम्रोवली स्थापना मने की चुछ स्थापना कंप की सितंबर Ingred fiction 2019 अगला कोश्टन ही था गांधी जी ने सत्याग्रह का सरप्रतं़ आपने के लिए सिया स्थापना गान्धी ने उन्य सो ऑफ़ारा में ट्रस्टी शिप का सिद्दान किसने दिया था यह माइन गान्धी ने दिया था ताकि मजदूरों को ज्यादा से ज्यादा प्रोटेक्शन दिया है जो मालिक होते हैं हमसे आल इंडिया ट्रेट यूनियन कॉंग्रेस की स्थापना कब और किस ने की तो ये इसके स्थापना नारायन मलहार जोसी पूरा नाम है और ये स्थापना कब हुई थी 30 अक्टूबर 1920 को इसके पहले अध्याच कौन थे लाला लाजपत राए लाला लाजपत चाहिए माहतharma गांधि ने पहली बार भूह बोग हर्ताल किस आंदोलन की तो पहली बार नेक्स्ट है रोलेट एक्ट कब लागू किया गया तो यहां पर गोली बारी हुई थी तो हंस राज एक जो था व्यक्ति गदार और यह मिल गया था माइकल ओडाया से नेक्स्ट है चलिया वाला बाग के दोरान हुई 26 तबाई के बाद विरोध सुरूप क्या क्या हुआ था क्या क्या चीज़ें उस टाइम पे हुई थी पुछी जा सकती है संकर नाया ने वाइसराय की कारेकार्णी परिशत से स्तीफा दे दिया संकर नाया वाइसराय की कारेकार्णी परिशत में सामिल थी इन्होंने इस्तीफा दे दिया गांदी जी ने कैसरे हिंद की उपादी वापस कर दी जम्लाल बजाज ने राय बहादूर की उपादी वापस कर दी रवींद्र नाठ टैगोर ने सर की उपादी वापस कर दी यह उपाधिया याद रखने हैं किसकी कौन से थी है नेक्स है कि जलेवाला बाघ हतिया कांट कि लाइन की सद्द्द से कौन कौन थे उसमें 5 अंग्रेज सामिल इसका नाम इता iस sanska से कंगरेजी तरफ से तो जब अंग्रेज तरफ से बणी तर ची तो उसमीं पांच में की गई थी पुष्टी असायोग गांदोलन की उनिसो बीस में उसके बाद यह सुरू कब हुआ था असायोग गांदोलन से असायमत प्रभु बेक्ती जिन्हों ने कॉंग्रेस छोड़ दी तो कुछ लोग असायमत थे मौमद अली जिन्ना उसमें सामेल थे एनी बेसंट को बहुत पसंद नहीं था विपिंज़ंदर्पाल को भी पसंद नहीं तो यह तीनों लोग एंटी कॉंग्रेस वाले थे एंटी असायोग अन्दोलन वाले थे नेक्स्ट है पांच फरोरी भी आपको मिल सकता है नेक्स्ट है चित्रेंजंदास और मोतिलाल नेरू के द्वारा स्वराज पाट्टे की स्थापना कब और कहां की गई थी तो 1923 में की गई ति स्थापना इलाहाबाद में नेक्स्ट है महात्मा गानी द्वारए एक माद्र कॉंग्रेश के कि अधिवेशन में एधेचत्य न की गई तो बेलगाओं के अधिवेशन में 1924 में कंटवा यो कहां अ किस गय घ्याज अधेश्योस्तान तो पहली बार वाली जो बनी थी हिंदुस्तान रेपब्लिकन एस्योसियेशन दिल्ली में नेक्स्ट है काकोरी ट्रेन एक्षन की जो कान्ड कहा जाता था इसे ट्रेन एक्षन के नाम पर बदल दिया गया है तो यह कब हुआ था नौगस 1925 में यह बहुत इंपॉर्टेंट है कब हुआ था क्योंकि अभी चर्चा में रहा था और यह ट्रेन कहां से आ रहे थी तो सहारन पूर से लखनो एक ट्रेन आ रहे थी तो लखनो से थोड़ा पहरे काकोरी स्टेशन पड़ता है वहीं पर यह ट्रेन एक्षन ट्रेन लूट की बात हुई थी इसमें किसको फासी दी गई थी यह पुछा जाता है तो राम प्रसाद बिस्मिल को राजेंद्र लाहिडी को अस्वाक उल्ला खां को रोसंजिंग को चारो नाम ऐसे रटे होनों चाहिए राम प्रसाद बिस्मिल राजेंद्र लाहिडी अस्वाक उल्ला खां और रोसंजिंग आज इवन कैद है अगर पूशा जाए गठन कब हुआ 1927 में नेक्स्ट है नेरू रिपोर्ट को अंतिम रूस से अगस्त 1928 में सुविकार किया गया था उस सर्वदली बैठक के अध्यच कौन थे जिसमें से स्विकार किया गया था तो मोतिलाल नेरू की थी नेरू रिपोर्ट इसे जिस नहीं किया था जस्टिस पार्टी ने पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी ने याद रखनी है नेक्स्ट है भागा सिंग के नेतरूत में पुलिस कप्तान सांडर्स की गोली मारकर हत्या कर दी गई कब की गई थी हत्या तो सब 17 दिसंबर 1928 में यह बदला था उसी का जो लाल एक सेफ्टी विल उस टाइम पे चल रहा था उसी के विरोध में यह बं फेका गया था आठ अपरेल 1929 नेक्स्ट है कॉंग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अपना लक्षी गोसित क्या गया तो लाहर अधिवेशन में 1929 में पूर्ण स्वराज को अपना लक्षी गोसित क्या गया था अधिवेशन में पूर्ण स्वर्ण स्वराज को किस अने नाम से जाना जाता है तो इसे दिल्ली समझवता पर कहते हैं कब हुआ था ये गांधी एर्विन समझवता चार मार्च 1931 को जिसमें कॉंग्रेस को गोल में समेलन में आने के लिए राजी किया गया था कुछ बातें यहाँ पर गांधि जी की माने गई थी जो यो तो लोग हिंसा वादी थे जो हींसा में लिप्त नहीं थे उन्हें जल से रिहा करने थे तो तीनों के टाइम थे जेम्स रेमजे मेक्डोनॉल पहला 30 में हुआ था दूसरा 31 में 32 में नेक्स्ट है सविनाय अंदुलन की शुरुआत कब हुई 3 जनुरी 1932 को यह पर 32 की जगे 30 होना चाहिए 30 है पठान सत्याग्रेवीं पर गोली चनाले से इंकार करने वाली बटालियन कौन सी थी ती गड़वाल राफल्स ने सविनाय अंदुलन के दौरान गोली बारी नहीं की थी नेक्स्ट है भगत सिंग राजगुरु और सुकुदेव को फासी कब दी गई थी 23 मार्च 1931 को दी गई थी तो जब गांधी रविन समझाता हुआ था उसमें इन तीनों लोगों की फासी पे गांधी जी ने कोई मतलब एक्शन नहीं लिया कि इनकी फासी रोकी जाए इसलिए उनका काफी विरोध हुआ था नेक्स्ट है कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी मई 1934 में अखिल भारते किसान सभा का प्रधम सम्मेलन कब और कहां हुआ ये अप्रेल 1936 में लखनव में हुआ था इसके अध्यच कों थे स्वामी सहजानंद अखिल दो बार सुभाज चंद्रबोस अध्यच बने थे कॉंग्रेस के 1938 में और 1949 में तो 1938 वाले में तो पुरी तरह से बने थे फिर त्रिपूरी वाला हुआ जबलपूर में ये वाले सम्मेलन में पटावी सीता रमया और इनके बीच एक होड थी सुभाज चंद्रबोस के बीच क जिनके स्तीफा देने के बार डॉक्टर राजियन प्रसाथ को अध्यच बनाया गया था कॉंग्रेस का नेक्स्ट है गांधी जी तुवारा 17 अक्टूबर 1940 को वेक्तिका सत्याग्राय सुरू किया गया इस आंदोरन के दूसरे सत्याग्राही कौन थे तो ये तो सबको याद कि ने अलग मुस्रिम राष्ट की मांग अपने किस अधिवेशन में की तो अपने लाहर अधिवेशन में की थी ये अधिवेशन 1940 में वह था इसके अधिश्ते मोहमद ली जिन्ना अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताओं कहां पारित हुआ था ये वर्धा में पारित उसके बाद कारी समीति ने इस प्रस्ताओं को स्विकार कब किया आठ अगस्त 1922 को और भारत छोड़ों अंधुलन की सुरुआत कब हुई 9 अगस्त 1922 को तीनों चीज पता होनी चाहिए पहले इसका क्रम भी पुझा सकता है तो पहले इस प्रस्ताओं आया उसके बाद पार सिंगापुर में किया इसका समर्थन किस ने किया था तो एक सरकार सिंगापूर में सुभाज चंद्रबोज के द्वारा 1947 में ही बना दी गई थी इसका सपोर्ट जर्मनी और जापान ने भी किया था नेक्स्ट है अक्टूबर उन्नी सो चंद्रबोज के आजाद हिंद फोज के अद्यस बनने के बाद इसके ब्रिगेड का नाम क्या था इसमें जो ब्रिगेड बनाइती उन्होंने सुभाज चंद्रबोज में किस दूप के पास हसमें आग लगई और उसके बाद सुभाज चंद्रबोज के इम्रत्य हो गई थी जहाज में सुभाज चंद्र बोस्की का जा था इसमें मृत्य हो गई ती जन्म कब हुआ था तो जन्म हुआ था 23 जनुरी 1897 में कटक में हुआ था कटक का है उडिशा में आजादी इंद फोच के गिरफ्तार अधिकारी कौन-कौन से थे तो इसमें पीके सैगल थे गुरु धयाल धिलन थे सानमाज खान थी तीन नाम रटे होने चाहिए इस्हें को कहा जाता है लाल किला मुकदमा जो 242 में लाल किला मुकदमा चला था इसमें कौन कौन सामिल थे पीके सैगल गुरु दयाल धिलन सैनवाज खां वकील कौन इसमें थे जिन्होंने इनकी पहरवी की तीन की तरफ से वकील कौन थे तो भूला भाई देशाई की अध्यशता में यह अध्यच थे वकीलों के और दो गौर इसमें सामिलते तीन लोग जवाल लाल नहिरू के अनकार्जू और तेज बादूर सप्रू तो यहां पर अध्यच बूला भाई देशाई इसके अलामा जवाल नहिरू ने बहुत दिनों के बाद अपना वकील वाला बादा पहनाता है सका जाता है कि अनकार्जू और तीन सदस थे पैथिक लॉरेंस, स्ट्रेफर्ड क्रिप्स, एवी अलेकजंडर यह कब आया था कबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 में मुस्लिम लिग द्वारा प्रतेश चिकारेवाही दिवस कब मनाया गया 16 अगस 1946 को मनाया गया था कलकत्ता में भारत विभाजन की मांट बेटन य विभाजित होगा देश इसके विरोध में डॉक्टर किचलू थे पुरसोतम दास्टेंडन थे मुहमद हजीफुर हफीजुर रह्मान थे नेता चौत्राम थे तो प्रमुक्वेक्ति यही थे जो विरोध कर रहे थे क्योंकि लास्ट में सभी लोग मान गये थे विभाजन सब लोग मान गये थे लेकिन इतने लोगों ने विरोध किया था भारती सुधिंता स्वाधिंता बिधेयक ब्रिटिस संसद में कब पेस किया गया थे चार जुलाई 1947 में पेस किया गया था और पहले यह हाउस ऑफ कॉमन्स में गया था जैसे लोगसाबा और राजेसाबा हो होते हैं तो वहां पे 15 जुलाई को पारित हुआ था फिर हाउस ऑफ लॉड्स जो राजेसाबा की तरह होता है वहां पे 16 जुलाई को पारित हुआ फिर समराट के इस पर हस्ताचर कब हुए 18 जुलाई को उसके बाद हमारा देश आजाद कब हुए 15 अगस 1947 को पहले एक दिन और अंतिम भारती गवर्नेंट चर्णल कौन थे यह थे सी राजगोपाला चारी उसके बाद फिर राश्टपती वाला सिस्टम आ गए तो 1950 में पहले राश्टपती राजेंट प्रसाद में थे पहले प्रधान मंत्री जवाला नेरू तो यह चीजे इंपोर्टन थी वीडि क्रेlasश केंगर, जहां लेए तो फित शीजेच खान बाद से